जारखन बनने के बाद 1932 खतियान के आधार पर अस्थाइनी और नियोजनीती की मांग उठा रही है लेकिन हाल में ही राजेपाल रमेज बेस ने वधान सभा से पारित 1932 के खतियान वधैक को हेवन सरकार को वापस कर दिया है इस मामले को लेकर राजेवासियों के बीच भ्रम के स्थिथी बनी हुई है 1932 खतियान के मुद्दे को लेकर पदमसरी मधु मनसूरी से खास बादचित की रफ्तार मीडिया के समवादाता सौरबराई ने जारखन के अलग हुए 23 वर्ष पूरा हो चुका है लेकिन अभी भी खतियान एवं इस्थानिया निती को लेकर आप देख रहोंगे वर तमाम समय में भी लगतार कसा कसी तेज है जारखन सरकार एवं गवर्नर के बीच भी आप देख सकते होंगे किस तकार से राजनिती हो रही है इस सभी कुछ को लेकर हमारे साथ भी बास्चित करने के लिए मौजुद है पदमस्री महधू मंसूरी जी यह जारखन आंदुरण कारी में भी अपना एक एहम रोल निभा है हम इन से जानना चाहेंगे दादा खतियान से क्या समझते हैं क्या खतियान लागू होने के बाद जारखन्डियों को एक अपना हक है वह मिल पाएगा खतियान मिलने से जारखन्डियों का जो अलग लाइफस्टाइल है वह मिल पाएगा दिखे इतना बड़ा भारत बरस देश है और इसमें इतना राज है बहुत सारे राज है सभी राजों की अपना-पना अस्थान्य निती है तो जारखन मूल के लोग भी जारखन्दी स्टाइल से यहां का जो प्राधान है प्राधान नहीं है अपनी सोच है उसको ख़ड़ा कर करना है अस्थापित करना है तो आदमी को कश्थ होता है और यहां हम सोचते हैं अगर 20-22 साल होने के बाद में भी जारखन के लोगों को अगर खास लाव नहीं मिला है उसके कारण भी है कुछ हम आज तक अभी जो सता में बैठे हैं जेमें के अग्वालों कार्जियन लोग उनको हम बहुमत के लाइक भोट आज तक नहीं दिया अगर हम इनको 50-60 विधायक देते हैं और उनका दिल में बस जाएगा कि हम कभी पिछड़ेंगे नहीं हमको हमारे लोग हमको उचीत विधायक देगा तो निश्चे ही हमारा मन को लगता है लाब देगा जैसा कि आपने प्राम से खतियान जारखन को दे सकेंगे रफ्तार मीडिया समयता स्वरब राय सेयोगी मुकेस के साथ राची